एक्सपोनेंट पावर अभी तक हम यही समझते हैं कि एक्सपोनेंट पावर जो है दोनों का एक ही मतलब है पर दोनों का एक ही मतलब नहीं है इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरंस है अब कि इसके लिए एक एक्जआमपल हम लेते जैसे कि महानलो टूरेश्टू third is equal to 8 तो हम यहां पर अगर इन सब चीजों को define कर दो जो 2 है उसको हम बोलते हैं फ्री जो है उसको हम ब्लते realities जो 8 use पावर 3 जो गलत है हम ऐसा बोलना चाहिए 2 to the exponent 3 is equal to 8 इस चीज़ को समझने के लिए हम एक simple सा example लेते कि हमारे पास मालो एक amplifier या power box है वो power box में जैसे मालो this is power box और power box में हम input देते 2 और इसमें ऐसी कोई process होती है है कि हमें output में मिलता है 8 तो यह जो value है वो 2 से बढ़ी है तो हम इसको बोल सकते कि 8 this value is a powered form of 2 यानि कि कोई process हमने कर रही है जिसके वज़े से इस value को हमने बढ़ी कर दे तो वो process क्या है उसको हमने exponent लगा दिये so that is why जो यहां पर है that is exponent and उस वज़े से जो values बढ़के आ रही है उसको मोल थे 8 so this is a basic difference between exponent and power